सो हेलो एवरीवन यहाँ पे कुछ चीज़ें मैंने परचेज़ की हैं आर्ट शॉप से अपनी आर्ट की जर्नी को कंटिन्यू करने के लिए। कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ साथ साथ ताकि आप लोगों को भी इसकी नॉलेज हो। ये कुछ ऑयल पेंट्स हैं। ऑयल पेंट्स हम तब लेते हैं जब आप ऑयल पेंटिंग की एक जर्नी स्टार्ट करते हैं, ठीक है? कुछ बेसिक कलर्स हैं, कुछ एडवांस चीज़ें भी इसमें शामिल हैं, लेकिन वो अभी हम ऐड नहीं कर रहे, ठीक है? सो बेसिक कलर्स हैं, ये स्कारलेट रेड है, ये येलो ऑकर है, ये हमारे पास बड़ा सख्त जान है, कोबाल्ट ब्लू है, ठीक है? एंड लास्टली ये हमारे पास बर्न अंबर है, ठीक है? ये ब्राउन कलर है, ब्लू, येलो एंड रेड। बाकी जो दो बेसिक कलर्स हैं, ब्लैक एंड वाइट एंड वो मेरे पास पहले से अवेलेबल थे, दैट्स वाई मैंने वो परचेज़ नहीं किए। फिर कुछ देखते हैं, ये एक ब्रश है जिसके ब्रिस्टल्स आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हैं, ठीक है। एंड ये मैंने ऑयल पेंट के लिए लिया था ब्रश। ये कुछ पेंसिल्स हैं, एज यू ऑल नो कि मैं रियलिस्टिक प्रोफेशनल स्केच आर्टिस्ट हूँ, तो इसके लिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। तो ये तीन पेंसिल्स हैं। कभी मैं पेंसिल का पूरा सेट नहीं लेता बिकॉज वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ जाता है, तो जो पेंसिल्स ख़त्म हो जाती हैं वो मैं जाके सेपरेट सेपरेट परचेज़ कर लेता हूँ। इसी तरह ये इरेज़र है, शॉर्पनर है स्टेडलर का, मेड इन जर्मनी, ठीक है। एंड ये काफ़ी अच्छी प्रीमियम क्वालिटी है। सो आप एक दफ़ा लेंगे तो इसके बाद ये ख़राब नहीं होगा। ये एक लोकल शॉर्पनर है जो टेन रुपीज़ का आई थिंक सो होता है। एंड इसको उस लिए लिया है तब ताकि अगर ये ख़राब हो जाए, दैट सपोज़ ये वाला मेरे पास ना हो तो फिर मैं ये वाला ले लूँ, ठीक है, यूज़ करूँ for the time being. And ये एक नॉर्मल रेज़र है, ये काफ़ी सॉफ्ट थी तो इसलिए मैंने इसको ले लिया, ठीक है। एंड ये हमारे पास स्कॉच टेप है, ठीक है, नॉर्मल पैकिंग की टेप जो होती है, ये मैंने पैकेजिंग के लिए लिया है, जो ऑर्डर वर्क्स मैं पैक करता हूँ उसके लिए। ये कुछ बटर पेपर्स हैं जो कि आप देख सकते हैं। इन बटर पेपर्स का काम सिर्फ पैकिंग के अंदर ही है फ़िलहाल मेरे लिए, बिकॉज़ मैं जब आर्ट वर्क को पैक कर रहा होता हूँ तो उसके ऊपर एक लेयर इसकी लगाता हूँ ताकि वो प्रोटेक्ट जाए क्लाइंट के पास, ठीक है। एंड लास्ट नॉट लीस्ट, ये एक क्यूट सी वॉच मैंने ली है।
जो कि काफ़ी चीप थी बट स्टिल ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने आर्ट सेटअप के ऊपर आप कहीं पे भी अपने वर्क वर्क प्लेस पे रखें इसको, ताकि आपको टाइम की इंपॉर्टेंस का पता लगे और टाइम को आप बाउंड कर सकें, ठीक है? सो ये कुछ सेटअप है, फ़िलहाल कुछ चीज़ें लिए हैं। तकरीबन ऑल अराउंड ऑल अराउंड ये एक्सपेंसेस आए हैं इसके ऊपर sixteen hundred rupees at least because ये एक pencil one seventy one eighty rupees की है वन एक tube one thirty one forty rupees की है, ठीक है? एंड फिर सेपरेट सेपरेट चीज़ें हैं और ये सारी ब्रांडेड चीज़ें हैं, ठीक है? So that's it for today.